तो आप लोगों ने सुना होगा कि प्यार में प्रेमिका अपने प्रेमी से पता क्या कहती है कि मेरे लिए चाँद तारे तोड़ लाओ, और इन बहन जी ने कुछ ज़्यादा सीरियस ले लिया। देखिए,
जो भी इस चाँद का टुकड़ा सबसे पहले यहाँ पे लेके आएगा वो मेरा शौहर बनेगा।
ये बहन जी चाँद का टुकड़ा तोड़ के लाने की तो ऐसे बात कर रही हैं जैसे कि इन्हें बगीचे से आम तोड़ के लाना हो। चलिए बात यहाँ तक भी ठीक थी, लेकिन इन भाई साहब ने कुछ ज़्यादा सीरियस ले लिया। देखिए जरा इस क्लिप को। <laughs> जिस तरीके से इन भाई साहब ने चाँद तोड़ के लाए हैं ना, इस बात को अगर रियल देखा जाए तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। अगर हम प्रैक्टिकल इस बात को समझें तो अर्थ की और मून के बीच की डिस्टेंस जो है वो three lakh eighty four thousand four hundred kilometre है, ठीक है। अगर हम बात करें कि अगर मून अर्थ के पास आ जाए और अर्थ पे गिरे तो क्या होगा, जैसे ही वो इसके पास आएगा तो अर्थ के जो समुंदर है ना, इससे बहुत बड़ी बड़ी लहरें स्टार्ट हो जाएँगी उठना, ठीक है। और जैसी लहरें उठेंगी तो इनकी जो स्पीड होगी ना वो लगभग गुरुत्वाकर्षण मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स से भी ज़्यादा होगी, और वो चाँद को टुकड़ों टुकड़ों में क्या कर देगी, डिवाइड कर देगी। तो वो टुकड़े होंगे ना वो अर्थ के चारों तरफ एक ऑर्बिट बना लेंगे, ठीक है, और अलग अलग शहरों में अलग अलग कंट्री में जाके गिरेंगे, ठीक है, और जो अर्थ जो है ना उसको तहस नहस कर देंगे। समझ आया कि नहीं? तो अगर रियलिटी में इसकी बात की जाए कि अगर मून जो है अर्थ पे गिरा तो अर्थ गई, आया ना। इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि कोई भी कभी भी चाँद तारे ना मांगे प्यार में। समझ आया कि नहीं? चलिए, thank you so much.